नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे आज़ादी के अमृत महोत्सव पर हुए भ्रष्टाचार से संबंधित जानकारी कैसे उजागर कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तथा एक लाइक अवश्य कर दें तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी को इसकी जानकारी आसानी से हो सके। हमारे देश में ऐसे अनेक कार्यालय हो गए जहां हर किसी दृष्टिकोण से भ्रष्टाचार होता हुआ देखा जाता है। यहाँ तक कि आज़ादी के स्वतंत्रता दिवस के नाम पर भी भ्रष्टाचार होता है, जहाँ दो सौ रुपये का अगर झंडा लाया जाता हो तो उसमें बिल जो है पाँच सौ रुपये का बनता है तथा दो हज़ार का कोई सामग्री लाया जाता है तो उसमें बिल पाँच हज़ार का बनता है। यह आम बात हो गया है। मैंने एक लोक सेवक से ही बात करते हुए सुना कि दो हज़ार दो सौ रुपये का एक झंडा ले लीजिएगा, बिल तो जो होगा मनमानी ढंग से बन ही जाएगा। इसलिए इस तरह की बातें मैं सुनता आ रहा हूँ तथा बहुत ऐसे लोक सेवक के मुंह से तो ऐसा सुनता हूँ कि बिना रुपया दिए हम लोगों का भी काम नहीं होता। इस प्रकार हम लोग हर तरह भ्रष्टाचार के चंगुल में फंसते जा रहे हैं। इसलिए हम लोगों को आज़ादी के अमृत महोत्सव के नाम पर जो खर्च हुआ है उसे अपने अपने क्षेत्र के कार्यालय, अपने अपने जिला कार्यालय हो या प्रखंड कार्यालय हो या अंचल कार्यालय हो या थाना का हो कार्यालय, हर जगह किसी न किसी रूप से भ्रष्टाचार अवश्य हुआ होगा। इसलिए मैंने किसी भी कार्यालय से इससे संबंधित सूचना कैसे मांगेंगे इसके बारे में जानकारी दे रहा हूं। आप लोग अवश्य इस पर rti लगाकर इसका जानकारी प्राप्त करेंगे। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रपत्र को सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी कार्यालय या विभाग, जिस भी कार्यालय से आप आज़ादी के अमृत महोत्सव के नाम पर जो भी खर्च हुआ हो उसकी जानकारी प्राप्त करेंगे तो उस कार्यालय का नाम पता यहाँ लिखेंगे, चाहे अंचल कार्यालय हो, प्रखंड कार्यालय हो, जिला कार्यालय हो, अनुमंडल कार्यालय हो, थाना कार्यालय हो, जो भी जिस भी कार्यालय से आपको लग रहा हो कि वहाँ भ्रष्टाचार हुआ होगा तो उस कार्यालय से का नाम दे के पता दे के आप rti लगाएंगे। विषय rti act दो हज़ार पाँच के तहत शीघ्र सूचना देने के संबंध में पहला में अपना नाम लिखेंगे आवेदक, दूसरा में पूरा पता पिन कोड सहित लिखेंगे। मांगी गई सूचनाएँ। उपरोक्त कार्यालय के अमृत महोत्सव पर हुए खर्च से संबंधित निम्नलिखित सूचनाएँ शीघ्र चाहता हूँ। पहला, आज़ादी के अमृत महोत्सव पर कुल कितने सामग्री की खरीद की गई, प्रत्येक का लिस्ट की प्रमाणित छाया प्रति देने की कृपा की जाए जिसमें सभी का विवरण स्पष्ट हो। दूसरा, खरीद की गई सामग्री के रसीद की प्रमाणित छाया प्रति भी दी जाए जिससे सामग्री की कीमत स्पष्ट हो सके। तीसरा, खरीद की गई सामग्री जिस दुकान से ली गई है उस दुकानदार का नाम पूरा पता भी उपलब्ध कराया गया हो तो उसकी छाया प्रति भी उपलब्ध कराया जाए। चौथा, सरकार की तरफ से उपरोक्त कार्यालय या विभाग को कितनी राशि का भुगतान किया गया, भुगतान की गई राशि के रसीद की छाया प्रति भी उपलब्ध कराया जाए। इस प्रकार आप लोग अपने अपने क्षेत्र के कार्यालयों में rti लगाकर आज़ादी के अमृत महोत्सव पर हुए खर्च का हिसाब ले सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। शुल्क मैंने इसके लिए दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर या जुडिशियल स्टाम्प या जो भी आप दे रहे हो शुल्क के रूप में उसका रसीद संख्या यहाँ देंगे, भुगतान किया हूँ। या जो बीपीएल परिवार के हैं, गरीबी रेखा से नीचे के परिवार के हैं, उसे निःशुल्क सूचना दी जाती है, इस कारण निःशुल्क सूचना प्रदान की जाए। नोट, यदि वांछित सूचनाएं आपके कार्यालय से संबंधित नहीं हो तो पाँच दिनों में स्थानांतरित कर मुझे भी सूचित करें। कभी-कभी गलती से जिस कार्यालय को हम लोग आवेदन देते हैं वहाँ वह सूचना उपलब्ध नहीं होती है तो वह किसी कार्यालय को स्थानांतरित करने का काम वहाँ के लोक सूचना पदाधिकारी का है। सही जगह स्थानांतरित कर वो आवेदक को सूचना देते हैं। इसलिए मैं नोट में यह प्रायः प्रपत्रकों में अवश्य लिख दिया करता हूँ, आप लोग भी अवश्य लिखेंगे, हस्ताक्षर कर देंगे, मोबाइल नंबर, अपना स्थान और तिथि अवश्य देंगे। इस प्रकार हम लोग आज़ादी के अमृत महोत्सव पर हुई भ्रष्टाचार का उजागर कर भ्रष्टाचार के खिलाफ rti लगाकर आसानी से लड़ सकते हैं तथा भारत में हो रहे भ्रष्टाचार को कम अवश्य कर सकते हैं। जय हिंद।